अब यह हुआ कि अगर आपको अच्छा फिल करना है तो आप लोगों को मदद करते जाए बहुत पैसा कमाने के बाद लोगों को ऐसा लगता है कि मुझे सूख नहीं मिल रहा है क्योंकि अभी तक उसने किसको मदद करने की कोशिस ही नहीं की फिर आगे जाके वो घल्दी से ड clicking on the balancing of life मेरे पास कीतने लोग अपने problems लेके आते आते हैं family problems और क्या या problem जब में यह problem के बारे मैं सोचता हूँ कि problem क्यों हुए तब मुझे लगता है कि यह लोग के जीवन में इसलिए problem कि उन्होंने लाइफ में बेलेंसिंग नहीं सिखाता है एक ही पीलर को स्ट्रोंग करते गए बाकी तीनों पीलर को ऐसा ही छोड़ दिया तीनों पीलर वीक हो गए और उनके जीवन में जंजावते आ गई कितनी बड़ी फैमिली है हमारे देश में जिसमें प्रोब्लेम कि उन्होंने बेलेंसिंग करना नहीं सिखा है अब तक हमने यह बात कि कि सही दिशा की मेहनत अब हम यह बात करेंगे कि त्रीद क्या परिश्रम हमें Working in Right डायरेक्शन हमें जो काम करना है उसमें रीत भी vid सपही होनाई क्या सही रित का परिश्रम यानि क्या उपरवाले ने हमें जो दो सक्तिया दी है ये दोनों सक्तियों को हम पहचाने और वो सक्तियों को अच्छी तरह से हम इस्तिमाल करने का तरीका सिख ले वो है हमारा सही तरीका का परिश्रम उपरवाले ने हमें कौन से दो सकती दी है सारे रिख सकते और मांसिक सकते यानि कि मसल पावर और माइंड पावर हम लोग जो काम करते हैं उसमें कौन से सकती ज़्यादा इंपोर्टेंट है सारे रिख या मांसिक माइंड पावर mind power ज्यादा important है इसलिए हम आज बात करेंगे ये mind power के बारे में अच्छा आपने सही से कितने लोगे जिनको लगता है कि उपर वाले ने आपको mind power कम दिया है कोई है इसे आपको ऐसा लगता है mind power कम दिया है इसे क्यों लगता है memory बहुत weak है आच्छा weak है तो उपर वाले ने कम नहीं दिया है जो दिया था उसको आपने बिगाड़ दिया है इसलिए और दूसरी बात यह है कि memory कभी strong and weak होई नहीं सकती memory सिर्फ दो टाइप की रहती है trained memory और untrained memory वो आपका सिर्फ एक सोचने का तरीका है actually weak या strong memory होते नहीं है सिर्फ आप कुछ चीज़े भूल जाते है वैसे mind power उपर वाले ने सबको एक सरिखा दिया है फर्क होता है सिर्फ उसको इस्तमाल करने का कुछ लोग ज़्यादा इस्तमाल करते है और कुछ लोग कम इस्तमाल करते है हम अभी यहीं देख लेते हैं आप में से इसे कितने लोग है जीनों ने 100% mind power उसकिया है कोई नहीं है 50% वाले 25% वाले 10% वाले 10% वाले 5% वाले सिधा हाप करते जा रहा हूं 5% वाले 2.5 वाले 1.25 वाले 1.2 है फिर 0.00 something वाले और जीनों ने हाथ उपर नहीं किया मैं मान लेता हूं कि आपने कभी mind power को इस्तमाल ही नहीं किया साइद आपको मालूम ही नहीं कि आपके पास mind power है इसलिए लोग आपको यह तो मालूम है mind power है मगर कितना है यह नहीं मालूम है आच्छा ओके मगर ने इस्तिमाल नहीं किया ऐसे भी लोग होंगे सायद इसलिए लोग आपको बोलते हैं Never Mind Nevere Mind करते है Don't कि बात साही है हमें यही नहीं मालूम आपर हैं कि इसलिए उसको calculate ले हे और इसलिए है मालूमँ James Harvard University के psychology के professor ने एक बार कहा था कि संसार में बहुत लोग ऐसे हैं जिनोंने 10% से ज्यादा mind power का इस्तमाल कभी नहीं किया ऐसा क्यों होता है ऐसा इसलिए होता है कि हमें mind power के बारे में मन की सक्ति के बारे में बहुत सारी अगनानता है हमें यही नहीं मालूम कि हमारे पास mind है य यह सब चीजे हमें नहीं मालूम है और उसको खास करके कैसे इस्तमाल करते हैं यह सब चीजे नहीं मालूम होने की वज़े से हम mind power का बहुत ही कम इस्तमाल करते हैं सिर्फ यही अगनानता है आज जो हम बात करने जा रहे है वो यही बात करेंगे कि मन क्या है मन कैसे काम करते है कितने मन है मन कहां पे है यह मन की सक्तिया क्या है मन को कैसे इस्तमाल किया जाए अगर आपको यह सब मालूम हो जाए तो अब तक आप जो माइंड पावर का इस्तम कर पाऊगे सायद यह 10% से भी ज्यादा 20% 30% 40% सोथ लिजे के आपने अभी तक 5-10% माइंड पावर यह किया है इस्तमाल किया है फिर भी आप कितना कुछ पा चुके अच्छी पोजीशन पे आपके पास अच्छा घर है अच्छी गाड़ी है सब कुछ है तो अगर आप माइं एंबानी बन सकते है बिल गेट बन सकते है सोनिया गांधी बन सकते है कुछ भी बन सकते है आज हम यही बात करेंगे कि हैं माइंड पावर क्या है पर इसे रामायन में किस्सा है कि अन्मान जी को भी मालूम नहीं था कि उनके पास कितनी सक्तिया है आपको मालूम है और उनक करके आप जीवन में कितना सफल और कुख्य हो सकता हैं। आज हम यही बात करेंगे मन, मन, मन Only Mind. मन के बारे में जो सबसे पहले अगनानता ये है कि मगज यानि कि दिमाग और मन में क्या फ़र्क है। लोग ऐसा ही समय खेंगे कि दिमाग और मन एक ही चीज है आपको साहद मालूम होगा मौल सकते अच्छा मालू है आपको मालू में भाग है और मन हमारा सेथेशन है ओक्या है यस सर भीट धर और भीमारा ओक्यार चाहुआ है नहीं मालूम है, ओके मालूम है दिमाग जो हैं hardware है, वह तो उन्हें बता आया, और कोछ बता ईए yas sr? दिमाग याने जो हम काम करते हैं वो दिमाग से करते हैं और जो सोचते हैं वो मन से सोचते हैं हाँ मैं आपको बताता हूँ दिमाग और मन में क्या फर्कें दिमाग हमारे सरीर का एक हिस्छा एक अंग है एक पार्ट है बोडी का एक पार्ट है एक भौतिक पदार्थ है जिसको हम देख सकते हैं जिसको हम काट सकते हैं जिसका हम फोटोग्राफ ले सकते हैं जिसका हम नास कर सकते हैं इसे फिजिकल एंटिटी मन ये कोई पदार्थ नहीं है शरीर का कोई अंग नहीं है सरीर में से उत्पन होती सकती है जिसको हम देख नहीं सकते जिसको हम काट नहीं सकते जिसके उपर ओपरेशन नहीं कर सकते जिसका फोटो नहीं निकाल सकते जिसका नास नहीं कर सकते जिसे बिदली है इस दिवाल में से बिदली बेहती है हम देख नहीं सकते हैं मगर बिदली का इस्तमाल कर सकते हैं कभी देखी है आपने बिदली नहीं देखी है तो बिदली देखी नहीं है फिर भी हम इस्तमाल करते हैं वैसा ही मन है मन भी बिदली जैसी एक सक्ति है जो हमारे सरीर में से उत्पन होती है और दुनिया के और सक्तियों के साथ जुड़ी वी है इन्होंने जही से बता है computer के language में दिमाग यानि hardware, मन यानि software हम जो इस्तमाल करते हैं वो software यूज करते है जो हमारे hardware के अंदर है हमारे ये body, ये दिमाग, ये सब हमारा hardware है और उसके अंदर हमारा यह software रेता है जिनको हम मन बोलते हैं तो आज हम बात करेंगे वो software की जिसका हम प्रतिदीन यूज करते हैं, इस्तमाल करते हैं अब हम बात करेंगे मन की हमारे पास ऐसे दो मन है जागरत मन और अर्ध जागरत मन इनका जैसे नाम है वैसा ही इनके काम है जागरत मन हमारी जागरत अवस्ता में ही हम इस्तमाल करते हैं जब हम सो जाते हैं या बेहो सोते हैं तब हम जागरत मन को इस्तमाल नहीं करते हैं अर्ध जागरत मन 24 गंटा काम करता है, 24 अवर्स काम करता है यह दोनों में खास तफावत है दुसरा एक खास तफावत यह है कि जागरत मन के पास सिर्फ तेन परशंट पावर है जबकि अर्द जागरत मन के पास 90 परशंट पावर है यह खास तफावत है फिर्षे में बोलता हूँ जागरत मन सिर्फ जागरत अवस्ता में काम करता है अर्द जागरत मन 24 गंटा काम करता है अब आपका कौन सा मन काम कर रहा है ये टाइम पर अनली जागरत मन नहीं अभी दोनों काम कर रहे है जब आप सो जाओगे तब सिर्फ अर्द जागरत मन काम सी सक्तिय और उसके बाद में यह बताऊंगा कि यह दोनों को कैसे अच्छी तरह इस्तमाल किया जाए तो पहले हम बात करेंगे जागरत्मन की सक्तिय है हमारी जो यह पांच इंद्रिया है यह इनके उपर कंट्रोल हमारा जागरत्मन का है आख कान नाख जीव और हमारी चमडी पर यह पांच इंद्रियों के उपर हमारा जागरत मन्द से होता है, हम जो हलन चलन करते हैं, जो मूवमेंट्स करते हैं, यह मूवमेंट्स हम जागरत मन्द से करते हैं. हम जो सोचते हैं यह सोचने का काम हम जागरत मन से करते हैं आपको अनुबवे कि जब आप सुबह उड़ते हैं तब सोचना सुरू हो जाता है रात को सो जाते हैं तो सोचने का बंद हो जाता है इसका मतलब ही यह हुआ कि जागरत मन से होते हैं अगर अर्दे-जागरत मन से हम सोचते होते दो राज बर भी सोचते रहते थे इसा नहीं होता है यानि कि सोचने का काम हम जागरत मन से करते हैं वेश से सोच दो टाइप किरेती हैं कौँछी दो टाइप है? पोजीटिव एंड नेगेटिव सकारात्मक सोच नकारात्मक सोच अच्छी सोच, बुरी सोच कौन सी सोच अच्छी है? Positive यानि कि सकारात्मक सोच सकारात्मक विचार कौन से कौन से रहते है जरा हम देख लेंगे मेरा भाग्या उज्वल है सभी लोग अच्छे है मेरे जीवन में कोई समस्या नहीं है लोग मुझे खूब चाहते हैं, मैं बहुत कुछ जानकरी रखता हूँ और सत्योग आ रहा है ये सब हमारी सकारात्मक सोच है नकारात्मक सोच हम देखे, मेरा भाग्य में अंदेरा ही अंदेरा है किसी का भी विश्वास नहीं करना चाहिए मेरा सारा जीवनी समस्या से बड़ा पड़ा है लोगों को मेरी कोई कदर ही नहीं है मुझे कुछ भी नहीं आता है विशल काली काल है यानि कि कलियुग चल रहा है ये सब बाते हैं, ये जो विचार है वो नेगेटिव थिंकिंग है नकारात्मक सोच है कौन से सोच करनी अच्छी है सकारात्मक या नकारात्मक पॉजिटिव कितने लोग मानते हैं कि पॉजिटिव थिंकिंग अच्छा है सब लोग, very good अच्छा आप दुसरा सवाल मेरा ये है कि आप मैं ऐसे ऐसे कितने लोग है जो हमेशा ओल्वेज पॉजिटिव थिंकिंग करते है ओल्वेज, very good 50% लोग ऐसे है देखिए जो लोगों ने हाथ उपर नहीं किया वो क्यों हमेशा पॉजिटिव थिंकिंग नहीं करते है आपको मालूम सब को है कि पॉजिटिव थिंकिंग अच्छा है फिर भी ऐसे क्यों हता है कि आप नहीं करते है क्योंकि करना अलग बात है जानना अलग बात है हम सब को मालूम है सिग्रेट पीना हानी का रहे के 50% लोग पीते है दारू पीना नुक्सान करता है फिर भी लोग करते है क्योंकि हम जो करते हैं वो हम सोचने के इसाफ से नहीं करते हैं, हमारी आदत होती है, गुसा करना बुरी बात है, हमें मालूम हैं, फिर भी हम गुसा करते हैं, क्यों? क्योंकि यह हमारी आदत बन जाती है, और computer language में आदत यानि क्या, programs, हमारी यह programs लिखे जाते हैं, और यह program हमें control करता है, हमें इस negative thinking करने का program, ऐसे बहुत सारे program हमारे यह computer में बढ़ा पड़ा है, और यह program हमें control करता है, हमें मालूम है कि गुसा नहीं करना चाहिए, गुसा हो जाता है, हमें यह मालूम है कि negative thinking नहीं करना चाहिए, negative thinking हो जाता है, हमें मालूम है दारूपी नहीं है, हम दारूपी लेते है क्योंकि आदत है हमारी, तो ये आदत की वजह से ऐसा होता है और हम इसको बदल क्योंने静 सकते हैं क्योंकि ये जो प्रोग्राम जहां पर पड़ा है उसको अगर हम समझ नहीं पाए सब कोंशिय के सल मैं में पड़ा रहता है वहां नहीं कर रखते हैं तो अब हम यह देखेंगे कि इसको कैसे बदला जाए मेरे पास काफी लोग आते हैं कि साब आपकी बात सही है नेगेटिव थिंकिंग नहीं करना चाहिए पॉजिटिव थिंकिंग करना चाहिए मैं प्रयत्ना भी काफी किये मगर नहीं होता है मैं जब उसको मैंने बहुला कि आपकी यह जो तरीका है वही गलत है क्योंकि आप जो सुबह में डिसाइड करते है वह अपने आप होना शुरू हो जाता है आपको अगर ट्राइ करना है तो करिए आप एक दिन सुबह उटके डिसाइड कर लीजिए तरी कर लीजिए कि आज मैं बंदर के बारे में नहीं सोचूंगा देखिए पूरा दिन आपको बंदर की बाते याद आएगी बंदर दिखेगा आपने सुवह में बंदर को याद कर लिया पूरा दिन आपको बंदर दीखेगा क्योंकि यह तरीका ही गलत है अगर आपको पौजीटिव थिंकिंग शुरू करना है तो आप अपने आपको ये बोलिए कि आज शिर्फ मैं positive thinking करुँगा, तब आपका positive thinking सुरू होगा, वैसे negative thinking को दूर करके positive thinking के लिए में क्या करना चाहिए? जैसे हम अंदेरे को दूर करने के लिए जो करते हैं वही अंदेरा यानि नेगेटिव थिंकिंग उजला यानि पॉजिटिव थिंकिंग देखिए परदे के उपर अंदेरा है नेगेटिव थिंकिंग है उसको दूर करने के लिए हम क्या करेंगे लाइट जलाएंगे अपने आप अंधिरा दूर्ड भजाएगा बिल्कुल वैसा है अगर आपको नेगेटिव ठिंकिंग की आदत निकालनी है तो आपको क्या करना है आपको पॉजीटीव ठिंकिंग करने का डिसाइड करना है डेली सुबह अपने आपको बताइए कि मुझा इस positive thinking करना है और positive thinking करने के लिए कुछ आप help ले लीजिये आप positive thinking करने के लिए help के लिए मैंने मन की प्रातना नम की एक किताब निकाली है कैसे एटोस सीडी है यह मन की प्रातना यह positive command है अपने लिए अगर ये मन की प्रात्ना रोज सुबह में आप एक बार सुन लोगे या पढ़ लोगे तो आपके अंदर ये ओटो सजेस्टन यानि स्वाच सुचन द्वारा सब कॉंचियस माइन में पॉजिटिव कमांड चले जाएंगे और साइकोलोजी मनोविग्णान का एक सिधानत है कि आप जो काम 21 दिन तक कॉंचियसली करते हैं वो 22 दिन पर आपके आदत हो जाती है यानि कि आप मन की प्रात्ना 21 दिन तक रेगिलरली करोगे एक दी दिन के छोड़ के बिना यानि ब्रेक नहीं होना चाहिए मालनों आप 15 दिन पर बूल गए एक दिन आपको प्रात्ना करने का टाइम नहीं मिला तो आपको 16 दिन को एक दिन गिन के फिर से सुरू करना है तो आप 21 दिन तक जो काम हम प्रात्ना से करते हैं तो 22 दिन पर आपनी आदत हो जाती है यानि कि आपको नेगेटिव थिंकिंग से पॉजिटिव थिंकिंग की आदत डालनी है तो आप 21 दिन तक पॉजिटिव थिंकिंग करिया यानि कि मन की प्रात्ना पढ़िये या सुनिये ध्यान से तब आप पॉजिटिव थिंकर बन सकते हैं दुसरी बात यह है कि कोई भी प्रात्ना का दो फाइदा होता है, एक mechanical and दुसरा psychological. अगर आपको प्रात्ना के हर सब्द का अर्थ मालूम है, तब आपको psychological फाइदा होगा, अगर अर्थ मालूम नहीं है, तो सिर्फ mechanical फाइदा होगा. इसलिए ऐसी प्रात्ना होनी चाहिए, इसका आपको अर्थ मालूम हो, यह मन की प्रात्ना के जो सब्द है, इतने simple है, इतने सहल है कि आपको सब उसके अर्थ मालूम पढ़ेंगे. ऐसे मेरे पास काफी लोग हैं, जिनोंने मन की प्रात्ना 21 दिन तक करके अपने जीवन को बदल दिया है, positive thinking करवा दिया है. दूसरी बात यह है कि हमारा negative programming हो क्यों जाता है और कब होता है? जब हम बच्चे से जब बड़े होते हैं, तब हमारे साथ जो बरताव किया जाता है, हमारे सामने जो बोला जाता है, हमारे लिए जो कहा जाता है, यह सब चीज हमारे mind में recording हो जाती है, और यह recording हमारी आदत बना देती है. अमेरिका में एक research हुआ था, एक survey हुआ था, कि जब बच्चा पेदा होता है, तो 18 साल तक उनके बारे में जो कहा जाता है, उसमें कितना negative होता है, कितना positive होता है, उनके साथ permanently एक recording machine चालू करके रख दिया गया, पेदा हुआ तब से 18 साल तक, और 18 साल के बाद जब उसको analyze किया गया, पुर्थकरन किया गया, तब मालू पड़ा कि अमेरिका में average हर बच्चा 18 साल पूरा करने के पहले, 36 घंटे तक continuous चले, ऐसे negative command ग्रहन करता है, अंदर ले लेता है, चाहे वो अपने parents से हो, सिक्सक से हो, TV से हो, पडोशियों से हो, कहीं से भी हो, कैसा, कि तु ग कि तुमारे में कुछ नहीं है, तुम कुछ नहीं कर पाएगा, तुम गदा है, तुमारा दिमाग अच्छा नहीं है, ऐसी बाते करते रहे तो आपके दिमागी क्या हालत होगी, वैसे हमने इसब की कथा सुनी हुई है, इसब की कथा में है कि एक ब्रामीन अपने कंधे पर बक्री उठा कर रहा था, उसको कुछ दूर्त लोग मिले, उनको लगा कि इन से बक्री ले लेनी है, तो उन्हें ने आइडिया किया, चार लोगों ने मिलके, एक के बाद एक दूर्त आके उससे आके बात करता है, और उसको मना लेता है कि उसके कंधे पर जो है वो बक्री ओटा है ल् guar hi औ hiç needam किता उख्याम जले और फिर निकल जाता है दुसरा लगता है कि साइद महीं गलत हूं ऑर बकलिक देता है और आगे निकल जाता वो लोग उसको बकरी को उठा के लेके जाते हैं आपने सबने एक कहानी सुनी है सोच लिजिए कि अगर चार बार एक ही बात लोगों को बताई जाए तो आदमी देखने के बात भी बकरी को कुता समझना सुरू कर देता है तो अगर आपको 36 गंटे तक चले ऐसे नेगेटिव कमांड आपके कम्पीटर में डाला जाए तो आपका कम्पीटर की क्या आलत होगी और ये तो अमेरिका की हालेते जहां बहुत लोग काफी पढ़े लिखे है हमारे देश की क्या आलत होगी यह मालूम नहीं है क्योंकि ऐसा कोई सर्वे हुआ है मगर यह तो मालूम है कि उसे अच्छा तो हमारा रिजर्ट होई नहीं सकता है साहगी सालत चले इतने कमांडा हमारे बच्चे में बर जाता है तो हमें क्या करना है इसमेंसे क्या सीखना है अब तो जो हो चुका वो भूल जाईए अब एक बार डिसाइड कर लेजिए कि हम हमारे बच्चे के लिए कभी भी कोई negative command नहीं बोलेंगे हम यह चाहेंगे कि हमारा बच्चा अब आगे जाके negative thing करने ही बने हमारे बारे में भी यह सोचना है कि आगे जाके हम कभी बी किसकी negative बाते नहीं सुनेगे कहीं भी negative बाते चल रही है तो हम क्या करेंगे महा से उठके चले जाएंगे कोई आप से कलियुक की बाते करना सुरू करेंगे बहुत कलियुक चल रहा है आजकल तो जीने का जमाना नहीं है अपने देश का क्या होगा मालूम नहीं है ऐसी बाते अगर कोई करना शुरू करे तो आप क्या करोगे हाथ जोड़के उठके चले जाओगे तलियुक की बाते नहीं सुनोगे क्योंकि यहाँ जो अभी तक poison जमा हुआ है उसको निकालने का बाखी है और aid करने से क्या फाइदा पहली बात यह है कि अब negative thinking बंद कर जीए दुसरे बात देखिए कि आप जो भी news देखते है या पढ़ते है निउस पेपर में और निउस को एक बार analyze करिए उसमें कितने news negative रहते हैं कितने positive रहते हैं आपने कभी analyze किया है सुबह उड़के paper पढ़ते पढ़ते हैं कौन से news ज्यादा रहते है negative कितने 90% मैं तो हमेशा देखता रहता हूं है रहन हो जाता हूं कि सुबह उठके हम 90% negative news पढ़ते हैं हम सुबह ब्रेकपास टेबल पर बेढ़ते हैं बदाम पिस्ता वाला दूथ पीते हैं अच्छा सा खाना खाता है क्योंकि हमारा सरीर की हमें फिकर है इसकी फिकर नहीं अकश्मात हो गया इसने इसको तर्चोड जिया यह सब चीज़ा ही हम पढ़ते रहते हैं हमारा यह computer, super computer जो मन नायम का computer है यह एक अधुनिक computer है और computer का सिधानत है garbage in garbage out हमने अभी तक कितना garbage यहां पर डाला है जो हमारे यहां से बार आता है महरबानी करके अब यह garbage डालना बंद कर दीजिए, कचरा डालना बंद कर दीजिए, अंदर जो कचरा पढ़ा हुए है उसको निकाले, कैसे निकाला जाए, positive thinking का dose add करते जाए, धीरे धीरे plus out हो जाएगा, वो निकल जाएगा जो अंदर negative thinking पढ़ा है, एक ही तरीका है कि आप इसको बदल सकते हैं मगर हकारात्मक सोच करने से क्या फाइदा होता है, मनोविग्नान का एक सिधान्थ है, कि आपकी जो बाहर की दुनिया है, वो अंदर की दुनिया का प्रतिवीम है, अंदर की हमारी दुनिया यानि हमारी सोच, यानि कि thinking and belief, अगर हमारा thinking positive रहेगा, तो हमारी बाहर की दुन कि दुनिया का अनुभव negative होगा, जिसको हम कल्यूग बोलते हैं, वही कल्यूग में मैं जीता हूँ, मगर मेरे साथ कोई भी कल्यूग का अनुभव नहीं हुआ, किसी ने मेरा जेब नहीं काटा, किसी ने मुझे छोरी नहीं मारी, मेरे गर में चोरी नहीं हुई, मेरा accident नह हुआ, कि मेरे यहां पर कल्यूग नहीं है, अगर हम यहां कल्यूग रखेंगे, तभी कल्यूग के अनुभव हमें होंगे, क्योंकि एक mental law है, cosmic law है, कि हमारे विचार वही परिस्थिति को हमारे तरफ खींटा है, आपको आपके बाहर दिन दुनिया बदलनी है, तो आप एक काम करिए, अंदर की दिनिया बदल दीजिए, आपकी जो सोच है, उसको सकारात्मक बनाएए, पॉजिटिव ठिंकर बनी है, आपकी बाहर की दुनिया बदल जाएगी, हम जो तर्क करते है, लोजिक, यानि हमारे मन में सवाल उठता है, वोट, वाई, वेन, हाव, ये सवाल हमारे जागरत मन से उठता है, हम जो पृत्थक करन करते है, विसलेशन करते है, ये हमारे जागरत मन से होता है, हम जो अर्थघटन करते है, इंटर्पिटेशन करते है, पृत्थक करन होने के बाद, ये भी हम जागरत मन से करते है, बुद्धी का आंक, यानि कि IQ, कुछ लोग ऐसा मानते है कि जिसका IQ उचा रहा वो हमेशा जीवन में सुखी होता है सफल होता है सही बात है नहीं IQ का रोल हमारे जीवन की सफलता के लिए और सुख के लिए कितना है अनली 10-20 परशंट फिर ज्यादा जरूरी क्या है EQ and SQ EQ यानि emotional कोसंट SQ यानि spiritual कोसंट यह जो दोनों है EQ and SQ वो हमारे अर्दजागरत मन के पास है जागरत मन के पास सिर्फ IQ है और देख लीजे कि हमारे स्कूल में जो हम ट्रेनिंग लेते हैं स्कूल और कॉलेज में स्कूश की ट्रेनिंग है जिर्फ IQ बढ़ाने के ट्रेनिंग। बहृत कम स्कूल है जहां पर EQArsQ बढ़ाने के बारे में कोई mentalis और training प्रोग्रम है हम कहीं नोकरी के लिए जाते हैं तो हमारा क्या चेक किया जाता है हमारा IQ चेक किया जाता है, EQ और SQ चेक नहीं किया जाता हूँ, इसलिए कभी ऐसा आता है कि highly intelligent आदमी हमारे organization में आता है, मगर उनका EQ या SQ कम होने से organization को नुक्सान करता है, हम अगर हमारी personality अच्छी करनी है, develop करनी है, तो यह दो टाइप की personality है, बाहर की personality, अंदरुनी personality, inner personality, outer personality, computer की बासा हमें बोले तो hardware personality and software personality, तो यह अंदर की personality यानि कि software personality यानि क्या, IQ, EQ, SQ, जब हम हमारे विकास के बारे में सोचे, हमारा व्यक्तित्व विकास करें, तब हमें यह देखना है, कि हमें हमारा physical personality सुधारना है, और अंदर की personality यानि IQ, SQ और EQ, तीनों सुधारना है, हमारे सामने जो opportunities आते हैं, मोके आते हैं, उसको पैचान लेना और उसको पकड़ना, यह काम हम जागरत मन से करते हैं, आज आपके सामने एक opportunity आई, यह प्रोग्रम में आने की, और उसके बारे में शीखने की, आपने उसको पैचाना और यहां आखे आपने प्रोग्रम एटेंट किया, यह दोनों काम आपने जागरत मन से किया है, जजमेंड पार क्या सही है और गलत है, यह जो पहचान है कि हमारी जो पार है, यह हमारे involves conscious mind के पास है, हम जो निर्णी करते हैं, decision लेते हैं, वो भी हम जागरत मन से करते हैं, आपको मालूम है कि आप जो भी decision लेते हैं, वो जागरत मन से दिन को लेते हैं, रात को कोई नहीं लेता है, क्योंकि रात को जागरतमन काम नहीं करता है, और हमारे हर डिसिसन हमारे भविश्य को बनाता है, एक बार हमने कुछ काम करने का नीरने किया, फिर उसके बाद हम उसका अमल करते हैं, एक्षन लेते हैं, यह एक्षन लेने का काम ह हम जागरत मन से करते हैं, हम जो पसंद करते हैं, सिलेक्शन करते हैं, क्या खाना, क्या पेनना, कौन सी गाड़ी खरीदना, ये हम जागरत मन से करते हैं, हमारे अंदर इच्छा उत्पन होती है, ये इच्छा हमारे जागरत मन से होती है, आपको मालूम है सुबह उठते हैं, तो इच्छाय सुर्व हो जाती है, रात को जब सो जाते हैं, इच्छाय पूरी हो जाती है, इसका मतलब ये जागरत मन से उत्पन होती है, अब सबसे अगत्य का काम हमें जो करना है, जो जागरत मन की जिम्मेदारी है, जो हम नहीं करते हैं या जानते नहीं है, वो ये है, हमे जागरत मन से अर्ध जागरत मन के दरवाजे पर खड़ा रहे के पेरेदारी करनी है, चोकिदारी करनी है, ऐसा क्यूं? क्यूंकि अर्ध जागरत मन बहुती पावरफुल मन है, मगर उसकी कुछ विचीतरता है, उसकी कुछ ऐसी खासियत है, जिसकी वज़े से अगर उसकी चो किदारी करनी पड़ती है उसके पहले विकीतरता यह है कि नकारत्म आदेस का अमल वो तुरंती कर देता है उसको नेगेटिव कमांड पर काम करना अच्छा लगता है उसके दुसरी खासियत यह है कि वो मजाक नहीं समझता है उसको आप मजाक में भी कुछ नेगेटिव बोलो तो मजाक नहीं समझेगा उसको हकिकत समझ के जीवन में प्रोब्लेम कर देगा तिसरी खास बात यह है कि सिर्फ आपका नहीं दूसरे का कमंड भी ले लेता है इसलिए हमें ये भी देखना है कि हमारी तरफ से कोई नेगेटिव कमंड उनके पास नहीं चला जाए और दूसरे क्योंकि खास बात यह है कि एक बार नेगेटिव कमंड अर्दजागरत मन के पास चला गया फिर आप उसको वापिस नहीं ले सकते हैं अर्जुन के तीर जैसा है एक बार छुड़ गया छुड़ गया उसको आप वापिस नहीं ले सकते हैं इसलिए जरूरी है कि हमें नेगे रागरत मन एक वी कित्रमन हैं विसे फिल्मों में से बहुत काफी बाते सीखने को मिलती है आप लोग हिंदी फिल्में देखते हैं नहीं देखते हैं फिल्में दो तरीके से देखी जाती है दिल से और दिमाग से आप मैं से इसे कितने लोग है जो दिमाग से फिल्में देखत बहुत अच्छी तरह से आया हुआ था, और ये फिल्म का नाम है, हम दिल दे चुके सनम, आपने से कितने लोगों ने देखी ये फिल्म, खुट, सभी ने देखिये, देखिये ये फिल्म के अंदर, ये बैतरीन एक्जामपल दिया गया है, यह फिल्म की स्टोरी क्या है अईस्वरिया राई सलमान खान को प्यार करती है सलमान खान से साधी करना चाहती है मगर होता क्या है कि सडनली ऐसा एक एन्वार्मेंट बन जाता है कि उसको अजे देवगोंड से साधी करनी पड़ती है फिर अजे देवगण से प्यार करना पड़ता है और सलमान खान को बाई बाई बोलना पड़ता है यह story है I swear your eye जो सलमान खान को sincerely प्यार करती थी सलमान खान के साथ साधी करना चाती थी और घर बसाना चाती थी मगर उसके life में ऐसा change क्यों आया यूटन क्यों आया कि उसको अजे देवगण के साथ साधी करनी पड़ी अजे देवगण के साथ जीवन बिताना पड़ा ऐसा क्यों हुआ इसमें subconscious mind का सिधान थे I swear your eye गलती से एक negative command बोल देती है और ये negative command जैसे खतम होता है और story में यूटन आना शुरूँ जाता है आपको यादि ये कौन सा dialogue था जिसने ये पूरा यूटन दे दिया तुम देखते रहोगे कोई मेरे जिंद्गे में आएगा और मुझे ले जाएगा Very good यानि कि आपने ये पिक्चर दिमाग से देखा है Very good Wonderful देखिए हिंदी पिक्चर दिमाग से देखने से क्या फाइदा होता है I swear your eye का जब सलमान कांग के साथ जगड़ा होता है तब गुसे में बोल देती है कल साधी में जा रहे हूँ जीवन में पूरा यूटा ना सुर्वा जाता है फिर आइस्वारी आ रहा है कितने मेहनत करते हैं उसका सलमान खान मिलता नहीं है समीर जशन शुरू होने वाला है मजा मत खराब करो ठीक है बोलो अपनी दिल की बात मैं सुनूँगी क्या कहना चाहते थे तुम मैं अभी यह कहना चाहता हूँ कि तुम मेरे प्यार के काबल नहीं हो अच्छा बैठे रहो फिर शादी में बहुत सारे लोग आए हुए हैं कोई तो होगा अज मुझे प्यार के काबल संचेगा और आज अगर उसने मेरा हाथ बाबा से मांग लिया ना तो फिर तुम देखने रहा ना खटे निम्बुडे देखिए एक ही गलत डायलोग जीवन को कैसा बरबात कर सकता है कैसे बदल सकता है यह देखने के लिए समझने के लिए और जानने के लिए फिर से एक बार यह पिक्टर देख लिए हम दिल दे चुके सनम उसके बाद आप कभी भी ऐसे नेगेटिव डायलोग नहीं बोलोगे जो आपके जीवन को ऐसे गलत रास्ते पे रहके जाए वैसे मेरा सवाल यह है कि आइस्वरिया राय नहीं यह डायलोग बोला क्यों क्योंकि उसने प्रेरना का जर्ना मेरी किताब भी नहीं पढ़ी है और मेरा सेमिनार भी एटे नहीं किया है अगर वो कर लेती तो यह डायलोग कभी नहीं बोलती थी वो आप कभी यह डायलोग मत बोलिए दूसरा एक डायलोग हम commonly बोलते हैं मेरी उमर तुझे लग जाए ये डायलोग सही है गलत है गलत है कभी नहीं बोलना मैंने इसे example देखा है मेरी मधर के जीवन में मेरे बेहनोई का heart का operation था bypass surgery था जब मेरी मधर को मा को मालूम पढ़ा कि मेरे जवाई का ये operation है तो एकदम ग साथ दिन तक मेरे बेहनोई होपिटल में थे वहाँ पे बाइपास surgery करवाने के लिए देली में मेरी मधर यहां है एमदाबाद में बेठी बेठी सुबह बगवान को यही प्रात्ना करती थी मेरी उमर उनको दे दे और क्या हुआ जिस दिन मेरे बेहनोई ओप्रेशन करके से डिशाज हुए दिली में बाइपास surgery करवा के वही दिन को मेरी मधर एमदाबाद में हार्टेटक से गुजर गई चल बसी देखिए मेरी उमर तुझे लग जाए इसका एक्जामपल मेने मेरे घर में देखा है मेरबानी करके यह डायलोग कभी भी मत बोलिए यह प्रोग हहिboard में क्या लिखा था यह एक दर्दी आया था उसको भिछु ने काट लिया था चार घंटे तक इलाज चला तब जाका ठीक हो गया और उसे चुति दी दिए दृसरी लाइन लिखे थि यहाँ एक दर्दी आया था जिसे कुप्ठे ने काट लिया था चार दिन इलाज चला, अच्छा हो गया, छुट्टी दे दी गई तिसरे लाइन लिखी थी, यहाँ एक दर्दी आया था, जिसे साप ने काट लिया था बारा गंटा इलाज चला, अच्छा हो गया, छुट्टी दे दी गई तोथी लाइन लिखी थी, यहाँ एक दर्दी आया था, उसे आदमी ने काट लिया था, जो महिनों से अंदर है, आज तक ठीक नहीं हुआ है यह बात क्यों लिखे थी, यह मजाक था या कुछ मेस的话 था, इसके अंदर, बहुत अच्छा मेसेर था, और यह क्या मेसेर था, क्या अगर आपको बिछूने काटा, सापने काटा, कुते ने काटा, तो डरिए मत, ड्क्टर के पास विलाएंज एे, मगर अगर आदमी ने काट लिया तो डरने वाल बात है कि कि आद्मी जितना जहली लई इंशन इस दुनिया में है यह नहीं यhea इसका मेशेट था ऐंशन मेरा सवाल यह है कि इंसान इंसान को कटी आ जई आद्मी को घंटान हा ना एससरे नो आचा कितने लोग मानते है काटता है यह कि इस Кटने काम ये अदमी ने कैसे संभाल लिए यह तो हमारे काम पर कार्डने म कैसा कार्टा है आज्छ कई open करता है गोड़ा कि कैसे घाव करता है और बॉर्ट कई बोल कि वेरिग उहां हम जो काटते हैं धात्स दयराथ्से नहीं हमरे जबात से काटते हैं हमारे सब्द से काटते हैं देखिए कैसी जबान हम यूज करते हैं तुझ में तो जरासी भी अकल नहीं है यह बात तेरी समझ में नहीं आएगी मेरे तो बागया ही फूट है जो तुम्हारे साथ पाला पड़ा तुम कभी नहीं सुधरेगी तुम एक दिन प्रोग्रामिंग हो गया, वो जीवन में हमेज के लिए बिना काम का हो जाता है, बिल्कुल निकामा हो जाता है, इन्फियरिटी कॉंप्लेक्स, डिप्रेशन, यह सब बीमारी है, यह ऐसे नेगेटिव कमांड सा आती है, मेहरबानी करके ऐसे नेगेटिव कमांड किसी के लिए इस्तमाल मत कीजिए, क्योंकि अगर ऐसे कमांड यूज करना सुरू किया, और सामने वाले का नेगेटिव प्रोग्रामीं हो गया, फिर क्या होगा, वो जीवन में कुछ काम काने रहेगा, साइकेट्रिक इल्नेस, मांसीक बीमारिया सुरू हो जाएगी, और आपको मालूम है कि मांसीक बीमारिया एक बार हो गई तो उसको ठीक करना कितना मुश्किल काम है, इसलिए कभी ऐसे डायलोग मत बोलिये, एक बार मेरे पास एक आदमी आके मुझे पुछता है कि जीतु भाई मुझे समाज सेवा करनी है, मैं कैसे करो, तब मैंने उसको क्या जवाब दिया था, समाज सेवा सुरू करनी है तो एक काम करिये, किसको काटना बंद कर दीजिए, किसे को काटिये मत, कि हम जो भी कुछ करते है, उसमें सबसे ज़्यादा जो नुक्सानकारी काम है, वो यही है, दूसरे के लिए नेगेटिव काम करना है, जाने कि हम दूसरे को काटते हैं, अगर हमें समाज सेवा सुरू करनी है, तो पहले यह डिसाइड कर लेंगे, कि हमें दूसरे के लिए कभी भी नेगेटिव कमांड यूज नहीं करना है, आप मैसे इसे कितने लोग मानते हैं, कि जीतु भाई की बात सही है, कि हम दूसरे के लिए नेगेटिव कमांड यूज नहीं करें, वो सबसे बड़ी समझ सेवा हाथ उपर गीजे, फिर एक हम काम करते हैं, हम खड़े होके एक सपत लेते हैं, प्रतिग्या करते हैं, जो हमारे जीवन में बहुत जरूरी प्रतिग्या है, आप सब अपनी जग़े पे खड़े हो जागे और मैं आपसे प्रतिग्या करवाता हूँ, हाथ हैसा करके, हाथ सिधा कर गए और मैं आपको जो बोलता हूँ आप रिपीट कीजिए मैं आज के बाद कभी भी किशी को भी जाने या अंजाने में काटूंगा नहीं आपने बहुत बड़ी प्रतिग्ना कर लिए मेरबानी करके इस प्रतिग्ना को पा लिए जीवन के सबसे बड़ी प्रतिग्या है समाज सेवा सुरू करने के लिए किसी के लिए भी कभी भी कोई नेगेटिव कमांड यूज नहीं करना है मगर आपको यह नहीं लगता कि प्रतिग्या आपने बहुत कम लोगों ने लिए मगर इस सहर में तो बहुत सारे लोग है जिनको इसके बारे में कुछ ग्यान नहीं है वो लोग जिनको यह ग्यान नहीं है वो तो अपनी आदत से आपको काटते रहेंगे और आपको नुक्स सब्सक्राइब इसे लिक्विड नहीं है क्योंकि यह काटने का भी मानसिक है और बीमारी भी मानसिक होती है इसलिए इसका टिका भी मानसिक है और इसकी प्रात्मिक सर्वर भी मानसिक है अब हम पहले देखेंगे कि कौन सा टिका है जो लगाने से हमें यह दूसरे के काटने की असर नहीं होती मेरे पास दो टाइप के टिक हैं इंग्लीज और अपना देशी कौन सा चाहिए इंग्लीज या देशी दोनों बोल देता हूं मैं एक ऐसा सेंटन्स है जो दिन में सुबह में तीन बार बोलने से आपको दुसरे की काटने की इफेक्ट नहीं होगी डेली सुबह तीन बार बोल सेंटन्स आपको रोज सुबह तीन बार बोलके अपने दिन की सुरुवात करनी है ठीक है यह जिनको इंग्लीज अच्छी तरह मालूम है उनके लिए हिंदी में है मेरी दुनिया में सब कुछ स्रेष्ट ही है और कल्यांकारी भी यह सेंटन्स हमें दिन में तीन बार बोलना है इस सेंटन्स को मैं बोलता हूं मनका महा मंत्र जैसे नवकार मंत्र गायत्री मंत्र ओमकार मंत्र है ऐसा जीतेंद्र अडिया ने शुरू किया हुआ हुआ यह मंत्र है जिसका नाम है मनका महा मंत्र यह मनका महा मंत्र आपको रोज सुबह में बोलके दिन की सुरुवात कर आइडियली आपको सुबह में काम सुरू करने के पहले बोलना है, मगर एक बेहन जी मुझे आके पुछती है कि मेरे तो घर में ही काटने वाले लोग ज्यादा है, तो मैं ये कब बोलू, तब मैंने बोला जब सुबह नीन खुलती है, आँखे खुलती है, तो बेड में सोते- सोते ही, पहले ये तीन सेंटेंस बोल दीजिए, और फिर रूम से बार निकले, क्योंकि जैसे ही आप बेड रूम से बार निकलेंगे, आपकी सास, ननान या कोई आपको काट लेगा, एक भाई मुझे पुछता है, मगर बेड में ही कोई काटने वाला है, तब ये कब बोलन है, मगर बोलना जरूर ही है, दीन में कभी भी बोल दीजिए, प्रात्मिक सारवार, फस्टेल, अभी प्रात्मिक सारवार कब करने पड़ता है?